दोस्तों, जैसे कि हम हमारे पुराने वीडियो से आपको लगातार बताते आ रहे थे कि हमें लगता है कि यहाँ से गोल्ड के अंदर एक बहुत ही अच्छी तेज़ी बन सकती है। हमने हमारे 16 अक्टूबर 2022 के वीडियो में आपको क्लियरली दिखाया था कि रियल इंटरेस्ट रेट अगर यहाँ से ऊपर जाते हैं तो वो इंडिकेट कर रहे हैं कि गोल्ड के अंदर आने वाली गिरावट में खरीदारी के बारे में ही सोचना चाहिए। हमने हमारे वो वीडियो के अंदर आपको क्लियरली बताया था कि गोल्ड के लिए इंटरनेशनल मार्केट में 1615 डॉलर का लेवल बहुत ही महत्वपूर्ण सपोर्ट है और गोल्ड जब तक इसके ऊपर है, हमें लगता है गोल्ड के अंदर तेज़ी 1730 डॉलर तक बढ़ सकती है। आप देख सकते हो ये गुरुवार को गोल्ड ने 1615 डॉलर के पास ही सपोर्ट लिया है और ये शुक्रवार को गोल्ड के अंदर वहाँ से एक बहुत ही अच्छी तेज़ी बन चुकी है। हमें लगता है कि आने वाले दिनों में गोल्ड 1730 जो हमारा पहला टारगेट है उसे जल्दी ही अचीव करेगा। उसी तरह से गोल्ड के डेली चार्ट के ऊपर आप क्लियरली देख सकते हो गोल्ड एक रेक्टेंगल पैटर्न के अंदर कंसोलिडेट हो रहा था और ये रेक्टेंगल पैटर्न का टारगेट है साठ डॉलर का। तो अगर गोल्ड ये पैटर्न के ऊपर टिकता है तो गोल्ड के अंदर वहाँ से तेजी एक हज़ार सात सौ सैंतीस डॉलर तक बढ़ सकती है। आने वाले दिनों में गोल्ड के अंदर तेज़ी यहाँ से और बढ़ेगी, उसका एक महत्वपूर्ण कारण गोल्ड सिल्वर रेशो भी है। आप देख सकते हो गोल्ड सिल्वर रेशो ने उसके प्रीवियस लो को ब्रेक किया है, तो पूरे पूरे चांसेस है कि गोल्ड सिल्वर रेशो यहाँ से और नीचे जाएगा। जैसे कि हमने हमारे पुराने वीडियो के अंदर आपको क्लियरली बताया है कि गोल्ड सिल्वर रेशो जब भी नीचे जाता है तो वो गोल्ड सिल्वर दोनों के लिए पॉजिटिव रहता है। इंडिया के अंदर आप देख सकते हो गोल्ड उसके डेली चार्ट के ऊपर एक रेक्टेंगल पैटर्न के अंदर कंसोलिडेट कर रहा है और ये शुक्रवार को ये रेक्टेंगल पैटर्न की ऊपरी ट्रेंड लाइन के पास ही बंद हुआ है। ये ऊपरी ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस आता है पचास हज़ार आठ सौ साठ का। तो अगर सोमवार को गोल्ड पचास हज़ार आठ सौ साठ के ऊपर ट्रेड करना शुरू करता है तो हमें लगता है कि गोल्ड के अंदर एक ब्रेकआउट आ सकता है जो यहाँ से उसे 800 से हज़ार रुपया ऊपर लेके जा सकता है। एक महत्वपूर्ण बात जो हमें ध्यान में रखनी है वो ये है कि इंडियन रूपी डॉलर के अगेंस्ट मजबूत हो रहा है, तो पूरे पूरे चांसेस है कि गोल्ड जितना इंटरनेशनल मार्केट में मजबूत हो उतनी ही मजबूती वो इंडिया में ना दिखाए। जैसे कि हमने ये शुक्रवार को देखा कि इंटरनेशनल मार्केट में गोल्ड तीन पॉइंट बारह प्रतिशत ऊपर था, लेकिन उसके उल्टा इंडिया के अंदर वो सिर्फ एक पॉइंट छत्तीस प्रतिशत ही ऊपर था और इसका कारण सिंपल है कि इंडियन रूपी डॉलर के अगेंस्ट मजबूत हो रहा है।
तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.